जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी मित्रों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बंगाल शैली से संबंधित कलाकार कालीपद घोषाल, जो कि बंगाल शैली से संबंधित कलाकार रहे हैं और इनसे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी जो भी कला से संबंधित एग्जाम होने वाले हैं, जैसे UP, TGT, PGT, KVS, NVS, DSSSB, NET, JRF, कला से संबंधित सभी एग्जामों के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण कलाकार हैं। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। कालीपद घोषाल जो हैं, इनका जो समय है 1906 से लेकर उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी के बीच। कालीपद घो-, घोषाल का ये एक फोटोग्राफ है, आप देख लीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण कलाकार रहे हैं कालीपद घोषाल 1906 से उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी। कालीपद घोषाल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो इनका जो जन्म है 1906 ईस्वी में जिला हावड़ा पश्चिम बंगाल में इनका जन्म हुआ था। हावड़ा पश्चिम बंगाल में। कालीपद घोषाल कहाँ के एक प्रसिद्ध चित्रकार हैं? ये कोलकाता के एक प्रसिद्ध चित्रकार हैं। घोषाल किस भारतीय कला आंदोलन से संबंधित कलाकार हैं? आधुनिक कला आंदोलन से संबंधित ये कलाकार हैं। कालीपद घोषाल ने चित्रकला का अध्ययन किस कला संस्थान से प्राप्त किया है? तो Indian Society of Oriental Art Kolkata से इन्होंने चित्रकला का अध्ययन किया है। घोषाल ने वास, जिसे धोवन भी कहा जाता है, विधा का प्रशिक्षण किस प्रसिद्ध चित्रकार से प्राप्त किया था? तो अवनींद्रनाथ टैगोर से। अवनींद्रनाथ टैगोर इनके वास तकनीक के गुरु रहे हैं। कौन सा कलाकार Indian Society of Oriental Art Kolkata का अंतिम कलाकार व उत्तराधिकारी रहा है? तो कालीपद घोषाल। ये Indian Society of Oriental Art Kolkata के अंतिम कलाकार व उसके उत्तराधिकारी रहे हैं। कालीपद घोषाल किस कला आंदोलन से जुड़े हुए कलाकार हैं? तो ये बंगाल स्कूल से भी संबंधित कलाकार रहे हैं। घोषाल ने किस जापानी वास कलाकार से जापानी चित्रकला तकनीक का प्रशिक्षण प्राप्त किया था? तो याकोहामा ताइकन से इन्होंने वास, जापानी वास तकनीक सीखा था।
जो एक कलाकार थे याकोहामा याकोहामा ताइकन, ये जापानी वास कलाकार थे, इनसे इन्होंने चित्रकला तकनीकी सीखी थी। Indian Society of Oriental Art में घोषाल ने कब चित्रकला अध्ययन के लिए प्रवेश लिया था? तो 1922 ईस्वी में। वर्ष 1938 में हुई कोलकाता की प्रदर्शनी स्वदेशी मेला में घोषाल की किस कलाकृति पर स्वर्ण पदक प्राप्त किया था इन्होंने? तो हरा पार्वती जो है, इस पर इन्होंने वास पेंटिंग है ये, इस पर इन्होंने स्वदेशी मेला में 1938 में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। बंगाल स्कूल के किस आधुनिक चित्रकार को वर्ष 1990 में Shah Karimullah memorial life time achievement award से सम्मानित किया गया? तो कालीपद घोषाल को किया गया था। Indian Society of Oriental Art Kolkata के अंतिम छात्र कौन थे? कालीपद घोषाल। कालीपद घोषाल के पिता और माता का क्या नाम था? तो इनके पिता का नाम ज्ञानाथ चरण और माता का नाम बसंत कुमारी था। प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला भारतीय राग रागिनी किसने चित्रित किया है? तो कालीपद घोषाल। बहुत ही फेमस इनकी ये चित्र श्रृंखला है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। किस वर्ष कालीपद घोषाल को Indian Society of Oriental Art Kolkata में कला शिक्षक पद पर नियुक्त किया गया था? तो 1928 में। कालीपद घोषाल के चित्रकला गुरु रहे तो अवनींद्रनाथ टैगोर। बंगाल स्कूल के किस चित्रकार ने हिंदुस्तानी संगीत का भी प्रशिक्षण प्राप्त किया? तो कालीपद घोषाल ने। प्रसिद्ध चित्र हरा पार्वती को किस चित्रकार ने चित्रित किया? कालीपद घोषाल ने चित्रित किया था। चित्रकार कालीपद घोषाल का देहांत कब व कहाँ हो गया था? उन्नीस सौ पंचानवे में जिला हावड़ा पश्चिम बंगाल में इनका निधन हो गया था। इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं, उसे देख लेते हैं। प्रमुख चित्र श्रृंखला इन्होंने कौन कौन सी बनाई? बुद्ध श्रृंखला वास एंड टेम्परा में है ये। कृष्ण श्रृंखला वास एंड टेम्परा तकनीक में है। भारतीय रागिनी श्रृंखला वास एंड टेम्परा तकनीक में है। इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं। शकुंतला वास एंड टेम्परा तकनीक में है, 1922 में बनाया गया है। पुष्प उपहार वास एंड टेम्परा तकनीक 1922 में बनाया गया है। श्री चैतन्य अभिसार ये वास एंड टेम्परा में 1928 में।
श्री कृष्ण का प्रसाद वास एंड टेम्परा 1928 में बना है। फारसी रानी या फारसी रात वास एंड टेम्परा तकनीक में है। पर्सियन नाइट या Persian queen wash and tempera तकनीक में है। शिव पार्वती ये वास एंड टेम्परा में है, 1938 में बनाया गया है। Shiv Durga wash and tempera पद्धति में है, 1942 में बनाया गया। हरा पार्वती वास एंड टेम्परा में है, ये 1938 में बना है। दुष्मंता शकुंतला यहाँ पर है। दोस्तों मेरे हिसाब से दुष्यंत शकुंतला यहाँ होना चाहिए, वास एंड टेम्परा में उन्नीस में। पुष्प चरित्र शेफाली वास एंड टेम्परा तकनीक में है। त्रिपुरा सुंदरी वास एंड टेम्परा तकनीक में। त्रिपुरा त्रिपुरा सुंदरी जो है ये बहुत ही फेमस चित्र है। पांडव यात्रा वास एंड टेम्परा तकनीक में है। देवदासी पूजा, नित्य पूजा वास एंड टेम्परा तकनीक में। गौतम बुद्ध अपने पुत्र राहुल के साथ वास एंड टेम्परा तकनीक में है। बुद्ध वास एंड टेम्परा तकनीक में उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया। दमयंती वास एंड टेम्परा में 1928 में ये बनाया गया था। तो ये इनके कुछ प्रमुख चित्र थे। दोस्तों अब मैं इनके चित्रों को दिखाऊंगा जो कि बहुत ही फेमस हैं। उनमें से कुछ चित्रों को मैंने लिया है। तो यहाँ पर ये चित्र आप देख लीजिए, ये चित्र है श्री चैतन्य अभिसर लिखा है तो ये अभिसार होगा। श्री चैतन्य श्री चैतन्य अभिसार 1928 में ये बनाया गया है। ये श्री चैतन्य अभिसार बहुत ही फेमस चित्र है ये। एक और चित्र यहाँ पर आप देखिए, इस चित्र का नाम है फारसी रात। फारसी रात ये एक चित्र है, फारसी रात। एक दूसरा आप चित्र यहाँ पे आप देखिए, दुष्मंत लिखा है लेकिन दुष्यंत होना चाहिए जहां तक मुझे पता है, दुष्यंत और शकुंतला, ये भी एक चित्र है कालीपद घोषाल का। एक और चित्र यहाँ पर है, शिव दुर्गा का ये चित्र है, शिव जी हैं और दुर्गा जी, यहाँ पर ये एक चित्र है। एक चित्र और यहाँ पर है, हरा पार्वती बाई कालीपद घोषाल, हर पार्वती लिखा है यहाँ पे।
1938 में इसे बनाया गया है। एक और चित्र यहाँ पर है, शाम का शौचालय। यहाँ पर आप देखिए शाम का शौचालय नामक ये चित्र है। एक एक और चित्र यहाँ पर हम दिखा रहे हैं, इस चित्र का नाम है दमयंती। देखिए ये चित्र जो है दमयंती का चित्र है ये। तो दोस्तों इस तरह से हमने कालीपद घोषाल से संबंधित इंपॉर्टेंट जो भी चीज़ें थी उसको इस वीडियो में बताया है। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।